और यहां पर ठेकर नहीं खुलने चाहिए क्यूं कि यहां पर आने जाने में हम जौब वगेरा भी करते हैं लडग이ा हור्या छाक्ती खड़ी है इनसे बड़ी सक्ति कोई है यंदोस्तान में चलती है चलेगी और यही सबस्यादा इसको इस प्रकण में इनी को सबस्यादा नुक्सान होना इन्हों नहीं यहां से निकलना शरुप जहीं जब भारत और आप देखे रहें में साथ सीसे न्यूज 34 चैनल मैं हूँ आपके साथ दिनेश गरक जैन वही कड़वे सवालों वाला इससे में मुझूद हूँ भारत के राजधानी दिनली के सुल्टानपुरी काookie एरिया है और किशन भीहर भी बता रहे ही लगता है और यह गली नंबर कितनी है यह गली नंबर एक है सुल्तानपुरी टर्मिनल से बिल्कुल टाच है और आपको थोड़ा सा पता दूं यहां पर हा है पूरे में घर-परिबार यहां पर रहते हैं और जितने लोग यहां ही कठे हो चुके हैं वो सारे कहिना कई घर-परिबार वाले हैं और जिनका इसी गली में होगा और इस गली में यहाँ पर यह नीला पेंट हुआ है हलाकि नया तरो ताजा पेंट हुआ है और यहाँ पर ताला लगा है यहाँ पर बता रहे हैं कि दुबारा से शराब का ठेका खुलने जा रहा है दुबारा से का मतलब है पहले यहाँ पर कभी शराब का बात चल रहे हैं कि यहाँ पर शराब का ठेका खोला जाएगा सर्कारी लेकिन इसके विरोद में तमाम निवासे यहाँ पर इक्टे हुएं हैं ताकि इसका विरोद करेंगे और उमीद करूंगा दिल्ली सरकार से भी तमाम अधिकारियों से कि यदि जंता वहां की विरोद कर है तो उस चीज़ को यहाँ पर नहीं खोलेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं यह पूरा रेजिदेंसल एरिया है बाकि फिर भी तमाम लोग यहाँ पर इकठेंग पर बात कर लेते हैं क्या नाम हूँ जी सुधीर सौलंकी मेरा नाम है और मैं यहाँ पर ठेक है के बिल्कुल विरोध में हूँ यह कृष्ण वियार का शेत्र है गली नंबर एक यहां से माता और बहनों को निकलने में बहुत ही कठनाई होती है यहां पर शराब लेके और यहीं पर गली में खड़े होके लोग बाद पीते हैं पीते हैं और उसके बाद फिर मतलब यूरिन भी यहीं करते हैं ब मतलब अच्छा मतलब यहां पर शराब का ठेका खुरने जारा यहां ने में खुल और अगर इसके लिए बिरोधमे भाधना पड़ा तो बैंटिंगे बैटिंगे बैण बैटी भी लिकलती है सब बातों बगएरा सब करते हैं जान नहीं सकते होएं बच्चे भी नि कल सकते हैं को जाते नहीं पर भी टॉयलेट करेगा और जितनी भी ओच्छी हरकत हो सकते हैं वो शराब पीने के बाद यहीं पर करेगा अच्छा क्या बता होगे मातर जी हां पर शराब का ठेका खुलने जा रहा है और आप इरोध में भी हो यहां पर ना खुलना चाहिए कभी घर वाले शराब तो नही मैं भी चाहूंगा कि यहां पर नहीं खुलना चाहिए कि यह बिल्कुल रेजिदेंसल एरिया है और अगर शराब का ठेका खोलना ही है तो यहां पर इतना लंबा चोड़ा में रोड है वहां खोल तो बजाए कि इस गली के अंदर खोलने के क्या बताएं जवान जवान लड यहां पर ठेका नहीं खुलना चाहिए जवान लड़की आती है यहां पर निकलने की बहुत दिक्कत होती है और कौनी मार मार के चलते हैं मोटर साइकल वाले उल्टे बोलते हैं यहां पर बताओ क्या करें और यहीं मूतंगे ठाड़े आका इसको लेकर कभी कंप्लेंड करी कि आप लोगों ने यहीं अभी कंप्लेंड करिया कंप्लेंड करिया का लेकिन उससे पहले यह ठेका बंद होगया हमें काफी कुछ हुई जो हमने मेहनत की है कंप्लेंड बना इसकी आप अब जब यहां पर बना दुबारा से है तो अभी हमें आज ही पता लगा है और आज हम लोगी कत्रित हुए हैं अब दुबारा हम इसकी कंप्लेंड टाइब कर वाके इसकी पहले तो सबसे पहले आपको ठाने में एक पर कि यहां पर किसी भी राजनितिक पार्टी को बीच में इसके बिरोध में जरूर खड़ा होना चाहिए बज़ए कि दखल अंदाजी देने के कि यहां पर यहां पर यहां पर ठेके नहीं खुलने चाहिए क्युंकि तो यहां पर आने जाने में हो जॉब जोब अगेरा भी करते हैं लड़किया भी यहां फिर ठेके खुल जाएंगे तो यहां पर बत्ति में चालू हो जाएंगे आपको पता हिए पीने के बाद सल्ट्राम है इतने करते थे हमारे जिलाद्यक्ष भाजबा से देविं नहीं करते वो जिलाद जैक्ष तो अपने साथ है क्या किया उन्होंने क्या किया और हमने हमारे शेतर में और भी जहां जैसे सेक्टर 20 में नहीं आपकारी नीती के तहट जो ठेके खुले थे हमने उसका विरोध किया और बंद करवा के यह नहीं मैं यह कर रहा हूं जैसे इधायक जी को दो कम से कम उन लोगों को भी यह समझ में आ जानी चाहिए कि छेतर में अगर वागई रेजिदेंसल एरिया में ठेका खुल रहा है तो बजाए पाइटी वाद लाने के कम से कम समाज वाद लाएंगे तो शायद यह ठेका विरोध में होंगे तो यह बंद हो स यह बंद हैं यदि एक चीज की विरोध में खड़ा होना है तो विपक्स खड़ा होगा हमेशा मला भारतिय जंदा पाइटी के कुछ लोग खड़े हो जाएंगे तो अगर वहां पर आमाद ही पाइटी के नहीं पहुचेंगे कॉंग्रेस के नहीं पहुचेंगे होना क्या कि यदी वाकवी समाजिक बुधा है तो हम पर सभी पाइटिऊंगों को लोगों करकर पाइट के वाद पएटática वाद को वहां पर आपने घर चोड़ करके यहां पर समाज वाद के लिए कठ्था होना से बज़ये Kaf पाइटी बात करें क्या नाम मेरा नाम विपिन शर्मा है मेरा क्याना कि मनले यह चार-पांच साथ-दस दुकाने जितनी बनी हुए ना यह स्पैशल इसलिए बनाएगी कि यहां पर जो नमकीन वगारा सब बित्ती हैं और पीछे परदा लगाकर दारू पिलाई जाती है और आप अपनी मोटर साइकल यहां से निकाल नहीं सकते हैं इतनी भीड हो यह थी हैं पुलिस क्या करती है कर दो बेट बाले हैं पुलिस वाले हैं वो लोग अपनी मंत्री लेते हैं और फुले आं दडलने जे शड़ा पिलवाते हैं और सही बात यह है और यह सच्चा ही है जितने लोग यहां पर हैं उनमें से 90 परतिशत इस बात को लेके सहमत होगी कहिना कहिना कहिन दिल्ली पुलिस का इसके अंदर विशेश आत रहता है उनको पिलवाने में और इसको श्राब को ठीक हो चलवाने में और किसी भी तरह का बख्षक ही भख्षक बन जाए तब उसका क्या करेंगे क्यों जी मैं को एक बात और कहना चाहता हूं कि यहां पर अब क्रिशन ब्यार की इस गली की जनता और लगबग आधा क्रिशन ब्यार हमारे साथ है और हमें कितनी भी मेहनत करनी पड़े हमें स्ट्रगल कितना भी करन पड़े हम यहां ठेका नहीं खुलने देँगे आप लोग हमारे साथ ayamad Time अजी हमसे सब लोकिants यह वाकई आप लोग भी इस शराब को ठेके का के विरोध में है तो तो मैं खुद भी इसके विरोध में बैठने के लिए तयार हूँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है बिल्कुल आपकी हम धरना परदर्शन अपने आखरी दम तक करेंगे जब तक कि यहां ठेका खुलना बंगना हो जाए यहां हम ठेका बिल्कुल नहीं खुलने देंगे और मै बिल्कुल बिल्कुल बुराई के दिरोध में बैठेंगे हम और यहीं सबस्यादा इसको इस प्रकण में इन्हीं को सबस्याद नुक्सान होना इन्हीं नहीं यहां से निकलना शराबी निकलने नहीं देते बहुत बुरी हालत हो जाती है आप इनसे पूछ सकते हैं और जो भी भाई मेरी इस खबर को देख रहे हैं यदि आप लोगों को वाकई हमारा यह परयास अच्छा लग रहा तो एक बर वीडियो को शेर जरूर करना और उमीद करूंगा शाषन से भी परशाषन से भी यदि वाकई छेत्र की इतनी जंता इसका विरोध कर रही है और जब कि में रोड है यहां पर महां खोल लें तो शायद रेजिदेंसल एरिये में इतनी दिक्कत नहीं आएगी बहु बेटियों को नहीं छेडा जाएगा यहीं पर टॉलेट नहीं किया जाएगा बाकि आप लोगों को हमारा यह परयास कैसा लगा उसको लेकर के कमेंट बोक्स में और वीडियो अच्छा लगा हो तो शेर जुरूर करना जहिंद भारत लगाएगा लगाएट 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 उखडबा दिया ठेके वालों ने कि कही ना कहीं देखो उनके व्यपार के उपर बात आएगी तो वो किसी भी हद तक जादा गिरी भी कर सकते हैं जा ग्रापतम भूवरचा ब सकते हैं यहां दोस सारी महसम उसका हो पहले हैं हो चुका है तो आप सबीसे इन्रोच करते हैं हम सरकार से भी करते हैं कि इस करकते काम को गल्थ काम को रोके हैं साथ में ट्रेंग्मिनल है और साथ में पब्लिक स्कूल है साथ में रिक्त होती है आप से निरोध है कि यह नहीं खुलेगा ठेकेम वालें खो ATV DCP सबसे अन्रोध है कि यहां ठेकाग पित्कुल के नहीं खोलने दें मैं भी उमीद करूँगा कि यहां के जो छेत्रिय पार्षद हैं बिधायक हैं जिला जक्षे सांसेद हैं जितने भी बड़े बड़े नेताजी हैं यहां पर इकटे हों और क्या नमें इस बुराई के विरोध में इसके परदर्शन करें और इस बुराई को खुलने से बचाएं और बंद करें इसको बाकि आप लोगों को इनका परियास कैसा लगा वो भी एक पर कमेंट बॉक्स में राई जरूर देना क्योंकि कहें ना कहें वाकि एक बुराई के विरोध में यहां पर सब लोग मुझोद हैं जैहिंद जैबार